नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और आज हम बात करने वाले हैं मेष राशि व मेष लग्न के लिए मार्च का महीना क्या लेकर आया है। हम जीवन के सभी क्षेत्रों के बारे में बात करेंगे, कैरियर, जॉब, बिजनेस, एजुकेशन, शादी विवाह, प्रेम, प्रेम की जो लव लाइफ वगैरह सभी के बारे में, हेल्थ, आध्यात्मिकता, सभी के बारे में मार्च के महीने में जो भी लेकर हमारे लिए स्टार्स और ग्रह आए हैं उसके ऊपर विस्तार से बातें करेंगे। अगर कुछ रेमेडीज हैं तो उसके बारे में भी ध्यान देंगे, किन बातों का ख्याल किया जा सकता है, क्या पूजा आदि भी हम कर सकते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे। और अंत में इस महीने के जो त्यौहार हैं और वो त्योहारों का किसके लिए क्या महत्व है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो पहले सबसे पहले देखते हैं कि ग्रहों की जो है स्थिति क्या है। देखिए, हम बात कर रहे हैं गोचर कुंडली की। गोचर का अर्थ है अभी फिलहाल में जो ग्रह नक्षत्र हैं वो कैसे हैं। इसके अलावा एक आपकी जन्म कुंडली होती है जहां आपका प्रारब्ध लिखा होता है। तो जन्म कुंडली महत्वपूर्ण है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण वही है जिसके बारे में चाणक्य ने कहा है, श्री युक्तेश्वर जी ने कहा है और भी संतों ने कहा है कि व्यक्ति अपना प्रारब्ध, श्री कृष्ण ने भी कहा है कि अपनी प्रवृत्ति जन्म के समय ही लेकर आता है पूर्व जन्मों के अनुसार। तो वो आपकी जन्म कुंडली है, उसमें आपका भाग्य लिखा है। अब ये गोचर कुंडली है, इसमें हम बात करेंगे मेष राशि के सभी करोड़ों जातकों की। तो वो बहुत ब्रॉड बातें हैं, बड़ी बड़ी बातें हैं, स्पेसिफिक आपके लिए आपकी कुंडली बताती है, पर इससे भी एक आइडिया होता है कि मेष राशि का क्या भविष्य चल रहा है, क्या उतार चढ़ाव चढ़ रहे हैं। तो अगर हम देखते हैं तो आपके द्वितीय भाव में वृषभ राशि में इस महीने मंगल और राहु एक साथ जो है अंगारक योग बना रहे हैं, पर ये अंगारक रोग के साथ साथ एक धन योग भी है, क्योंकि लग्न का स्वामी धन के उसमें है। इसके बाद अष्टम भाव में केतु हैं। अब वृश्चिक राशि में केतु को अच्छा माना गया और केतु मंगल की राशि में है और मंगल चूंकि धन भाव में है तो कुछ ना कुछ धन से संबंध केतु भी दिखा रहे हैं। इसके बाद आपके दसम भाव में मकर राशि में गुरु और शनि पूरे महीने रहने वाले हैं। गुरु और शनि, बुध यहाँ पर सिर्फ 11 तारीख तक रहेंगे। 11 के बाद बुध जो है वो कुंभ में आपके एकादश भाव में चले जाएंगे। आपके एकादश भाव में सूर्य 14 तारीख तक, 14 तारीख को मीन संक्रांति है, मतलब 14 तारीख को सूर्य मीन राशि में चले जाएंगे और शुक्र यहाँ पर 17 तारीख तक है। 17 तारीख तक वो 17 तारीख को वो भी मीन राशि में चले जाएंगे, जहां जाकर वो उच्च के हो जाएंगे आपके द्वादश भाव में। तो ये तो है इस महीने की ग्रह स्थिति।
पूरे महीने शनि, श्रवणा, राहु, रोहिणी और केतु जो है ज्येष्ठा नक्षत्र में रहेंगे पूरे महीने। गुरु यहाँ पर नक्षत्र परिवर्तन कर रहे हैं आपके, पांच तारीख को वो धनिष्ठा नक्षत्र में आ जाएंगे। तो गुरु नॉर्मली बहुत लंबी देर एक नक्षत्र में रहते हैं, बहुत समय बाद नक्षत्र परिवर्तन कर रहे हैं, तो वो धनिष्ठा नक्षत्र में जब आएंगे तो थोड़ा सा मंगल का असर देंगे। और आपके लिए चूंकि मंगल लग्नेश है और मंगल की स्थिति धन भाव में है, तो गुरु भी आपका धन का रिजल्ट देंगे, द्वितीय भाव का रिजल्ट देंगे। बाकी के जो ग्रह हैं वो लगभग आप देख सकते हैं, सूर्य शतभिषा, पूर्व भद्रा, उत्तरा भाद्रपदा, रेवती नक्षत्र में जाए रहेंगे। इसी तरह शुक्र भी शतभिषा, पूर्व भाद्रपदा, उत्तरा भाद्रपदा, रेवती लगभग सेम नक्षत्र में जाएंगे, थोड़ा थोड़ा डेट्स का अंतर है, पर इसका अर्थ ये नहीं है कि दोनों सेम रिजल्ट देंगे, नक्षत्रों का भी रिजल्ट देंगे, खुद का भी रिजल्ट देंगे। दोनों ही सूर्य और शुक्र पहले एकादश में, बाद में द्वादश भाव में रहेंगे। तो एकादश में सभी ग्रह अच्छे होते हैं, तो एक तो कह सकते हैं कि सूर्य और शुक्र जो है पहले पंद्रह तारीख तक काफी अच्छा रिजल्ट देंगे। उसके बाद उसके बाद जब वो द्वादश भाव में होंगे तो शुक्र तो अपने उच्च की राशि में द्वादश भाव में शुक्र का नक्ष, शुक्र का जो गोचर है वो वहां पर भी अच्छा रिजल्ट देगा। सूर्य के गोचर में कुछ सावधानियां रखनी होंगी, पर फिर भी ये यहाँ पर भी एक राजयोग बना रहे हैं। राजयोग क्यों? क्योंकि सूर्य जो है वो त्रिकोण के स्वामी है, शुक्र यहाँ पर केंद्र के स्वामी है, केंद्र त्रिकोण के स्वामी कहीं पर भी एक साथ बैठे हो तो राजयोग बनाते हैं। पहले लाभ या भाव में बैठेंगे, उसके बाद व्यय भाव में बैठेंगे। तो यहाँ पर तो बहुत अच्छा है, यहाँ पर भी विदेशों से इंपोर्ट एक्सपोर्ट आदि से लाभ कराने वाले हैं। तो ये तो रहा हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसके बाद हम एक एक ग्रह को देखेंगे, उसकी सारी दृष्टियों को देखेंगे, क्या क्या वो कर रहा है, किस क्षेत्र पे क्या परिवर्तन ला सकता है, उसको हम देखेंगे। ओवरऑल स्थिति को अगर हम देखते हैं तो देखिए, लग्न का स्वामी जो है उसी से शुरुआत करते हैं, वो द्वितीय भाव में गया है, राहु के साथ है, अंगारक योग बना रहा है। अब लग्न का स्वामी द्वितीय भाव में गया, द्वितीय भाव धन का है, पैसे का है, वाणी का है, कपड़ों का है, जैसा हम बोलते हैं उसका है, गुस्से में हम कैसा बिहेव करते हैं उसका भी है, ज्वेलरी का भी है। तो पैसे के मामले में तो अच्छा दिखा रहा है, आर्थिक स्थिति के लिए अच्छा है, क्योंकि दूसरा भाव, छठा भाव और दसम भाव ये आर्थिक त्रिकोण होते हैं, अर्थ त्रिकोण होते हैं, और इसमें लग्नेश अगर जाता है तो अच्छा रिजल्ट देता है। जहां तक कि संतों ने लिखा है मंगल के गोचर के बारे में, तो द्वितीय भाव में मंगल का गोचर कुटुंब के लिए अच्छा नहीं है। कुटुंब के मतलब पति पत्नी में प्रेम के मामले में उतना अच्छा नहीं है। अगर आपकी शादी नहीं हुई है और आप किसी से तलाश में हैं, आप चाहते हैं आपकी गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, तो उसके लिए भी दोस्ती में भी थोड़ा सा यहाँ मंगल गुस्से की वजह से, जल्दबाजी की वजह से रिश्तों में थोड़ी सी खटास आ सकती है, दूरी आ सकती है। अगर आपकी शादी हो चुकी है तब भी पति पत्नी के बीच में यहाँ पर थोड़ी सी दूरी आ सकती है। यहाँ से ये दोनों के दोनों ग्रह अष्टम भाव को देख रहे हैं, उनका असर अष्टम भाव पर जा रहा है, जहां पर केतु पहले से मौजूद हैं, तो ऐसे में सास ससुर के साथ थोड़ा सा कंफ्लिक्ट हो सकते हैं, इस चीज का ध्यान रखें। हालांकि धन के मामले में आप प्रयास करेंगे और राहु भी अगर आप गुस्से को कंट्रोल कर सकते हैं, आपके अंदर एनर्जी बहुत है, आप मेष राशि वाले हैं, आप एडवेंचर को पसंद करते हैं, आपको आउटिंग पसंद है, आप बहुत सारे कार्य एक साथ करने की भी कई बार कोशिश करते हैं, पर अगर लक्ष्य को पाना है तो एनर्जी के साथ साथ, गति के साथ साथ सही दिशा का होना भी जरूरी है। किसी भी काम को जब करते हैं तो उसको पूर्णता तक पहुंचाना भी जरूरी है। तो इन दो तीन चीज़ों का बात अगर आप ध्यान रखेंगे, एक तो गुस्से का, जल्दबाजी नहीं करेंगे, जो भी कोई काम कर रखा है उसमें थोड़ा सा धैर्य रखेंगे, जब तक कि वो पूर्ण नहीं हो जाता तब तक उससे अपना फोकस नहीं हटाएंगे, तो आपको ये जो योग बन रहा है वो आपको जमीन जायदाद से, आ, अगर आप आर्मी में हैं, पुलिस में हैं, स्पोर्ट्स में हैं, आपका काम रियल एस्टेट का है, लाइजनिंग का है, मंगल से किसी तरह का है, डेंटिस्ट हैं, सर्जन हैं, इंजीनियरिंग में हैं, इस तरह के जॉब में हैं, तो मंगल आपको काफ़ी फ़ायदा यहाँ पर देगा, क्योंकि लग्नेश द्वितीय भाव में जाकर धन योग बनाता है। इसके साथ साथ फॉरेन लैंड से अगर आपका कोई रिलेशन है या फिर आप बाहर ही रहते हैं, आप एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हैं, या फिर आपके पार्टनर्स जो बिजनेस में हैं वो दूसरे धर्म के हैं, दूसरी भाषा का कुछ उनमें टच है, क्योंकि राहु द्वितीय भाव में बाहर से धन दिलाते हैं, पर अपने लोगों से, परिवार से वहां थोड़ा बनाकर रखना है, प्रेम से रखना है, बातों को आगे नहीं बढ़ने देना है। अगर कोई कुछ कहता भी है तो सुन लेना है और अपने लक्ष्य की तरफ, गोल की तरफ अपना ध्यान रखना है, ना कि छोटी-छोटी बातों में अपनी एनर्जी को वेस्ट कर देना है, समय को व्यक्त कर दे, वेस्ट कर देना है। ज़िंदगी इतनी बड़ी नहीं है कि उसको आप छोटी-छोटी या फालतू की बातों में बिताएं। उसको आपको प्रेम से बिताना है, उत्साह से बिताना है और अपने लक्ष्य के प्रति उसको उस समय को देना है आपको। इसके बाद मंगल की अगर हम यहाँ से दृष्टियां लेते हैं तो मंगल की तीन दृष्टियां हैं, चौथी दृष्टि, सातवीं दृष्टि और आठवीं दृष्टि। चौथी दृष्टि एक दो तीन चार पंचम भाव पर आएगी। आठवीं दृष्टि की हम बात कर चुके हैं कि धन आ, सास ससुर के साथ और पत्नी की या पति की जो वाणी है, आपके प्रेमी या प्रेयसी की जो वाणी है वो थोड़ी सी कटु हो सकती है और आपकी भी वाणी थोड़ा सा ख्याल रखना है। कारण क्या है, आपकी वाणी तो मंगल और राहु अंगारक योग बना ही हुआ है, पर पति या पत्नी, प्रेमी या प्रेमिका की वाणी में भी केतु हैं और केतु भी एक मैलेफिक प्लेनेट है, तमासिक ग्रह हैं, तो पति पत्नी या स्पाउस भी कुछ ऐसा बोल सकता है जो आपको पसंद ना आए और आप भी फिर आंसर में कुछ कम रहने वाले नहीं हैं, आपको ज़्यादा ही बोल सकते हैं क्योंकि अंगारक है, भले ही बाद में आपको पछतावा हो तो पहले से ही ध्यान रखना है कि ये चीज़ें हो सकती हैं, तो इस चीज़ का इस महीने खासा ध्यान रखें।
रेमेडी के रूप में बजरंग बली की पूजा कर सकते हैं, हनुमान जी की पूजा कर सकते हैं, उनके चरणों से जो सिंदूर है उसको माथे पर लगा सकते हैं, उससे चीज़ें काफ़ी हद तक कंट्रोल में रहेंगी। इसके साथ साथ कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, जो जस करिए ताफल चाखा। ग्रह भी आपको उठा के नहीं ले जाते हैं, आप ही जाते हैं। तो आप अगर अपने ऊपर कंट्रोल करेंगे, nothing is powerful than will of the man, मतलब मनुष्य की इच्छा शक्ति से ज़्यादा कोई भी शक्तिशाली नहीं है, पर आप वो उसका यूज़ तो करे, क्रियामान जो कर्मा है उसका यूज़ तो करे, तो आप इन चीज़ों को बदल सकते हैं। चौथी दृष्टि से छोटा आपका छोटा सा ये ध्यान रखना है कि आपके जो बच्चे हैं, आपसे जो छोटे हैं, उनके साथ थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग आ सकता है, तो उनके साथ आप ज्ञान से पेश आएँ, ज़्यादा शक्ति से पेट पेश ना आए, स्ट्रिक्ट जरूर रहें, पर एक एक बैलेंस रखें, उससे आगे ना बढ़ें, क्योंकि ज्ञान से समझाकर ही बातों को बच्चों को समझाया जा सकता है, ना कि मारपीट कर या कि धमका कर। इस तरह से समझाएं कि एक बैलेंस रहे, तो बातें सही रहेंगी। यहाँ से मंगल की जो अष्टम पर, राहु की जो अष्टम पर दृष्टि है, ड्राइविंग करते वक्त जरूर सेफ रहें, खासकर कि अगर आपकी मंगल राहु केतु इनकी दशा महादशा है तो मतलब जल्दबाजी में आपका स्वभाव भी थोड़ा सा गर्म है, और ऐसे में आप किसी से बाय चांस घर में कोई बात होती है और आप जल्दबाजी में थोड़ा निकल जाते हैं तो दिक्कत हो सकती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। मंगल की दृष्टि पिता के भाव पर भी है, और पिता के भाव के जो कारक हैं सूर्य, वो भी आपके बारहवें भाव में रहेंगे पंद्रह तारीख के बाद, चौदह तारीख के बाद एक्चुअली। तो चौदह तारीख के बाद खासकर पिता की सेहत का ध्यान रखना है, उनसे रिश्तों का ध्यान रखना है, बॉस के साथ भी थोड़ा सा रिश्तों में खटास आ सकती है चौदह तारीख के बाद। कई बार ये चीज़ें आपका बॉस आपके पिता कहीं बाहर विदेश भी जा सकते हैं, इस आपसे दूरी बन सकती है एक तरह की, कभी-कभी ये भी दिखाता है। इसके बाद हम आ जाते हैं राहु के पास, राहु के साथ ही, क्योंकि राहु यहाँ पर है ही। राहु देखिए यहाँ पर द्वितीय भाव का राहु बहुत अच्छा तो नहीं माना गया, कुटुंब के लिए बहुत बढ़िया नहीं है, पति पत्नी और रिश्तों में उत, उतना अच्छा नहीं है, पर कुछ चीज़ों के लिए अच्छा है। आपको यात्रा करा सकता है, देश विदेश ले जा सकता है, फॉरेन चीज़ों से आपको लाभ दिला सकता है। स्पाउस के साथ, पत्नी के साथ उसका ख्याल रखना है, थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग आदि हो सकती है, इस चीज़ का ध्यान रखें। जो बात नहीं है आ, उस बात को लेकर झगड़ा हो सकता है, कई बार बात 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 बढ़ जाती है, तो उस चीज़ का ध्यान रखें। और राहु की अगर आपकी दशा महादशा है तो माता दुर्गा की पूजा बहुत बेस्ट रेमेडी है। इसके साथ साथ बुधवार को जो गरीब लोग हैं, जो कमज़ोर लोग हैं, जीव जंतु हैं, चाहे वो आपका दो तीन रंग का कुत्ता हो, दो तीन रंग का भी ना मिले तो कोई भी कुत्ता हो, गाय हो, भैंस हो, आसपास जो भी हमारे जीव जंतु हैं, पशु पक्षी हैं, उनका थोड़ा सा ख्याल रखें, माता दुर्गा की पूजा करें। और अपनी क्रोध पर, अपनी वाणी पर विशेष ध्यान रखें। किसी शक के ऊपर आपस में कोई लड़ाई झगड़ा ना करें, सिर्फ शक के ऊपर जब तक कि हंड्रेड परसेंट कोई बात कंफर्म ना रहा हो, शांत रहें, प्यार से बात करें, ज्ञानपूर्वक बात करें, बुद्धिमानी का परिचय दें तो राहु अच्छा रिजल्ट देंगे। क्योंकि राहु के ऊपर गुरु की दृष्टि तो है ही, गुरु थोड़ा सा कंट्रोल कर रहे हैं, ये अच्छी बात है। हालांकि गुरु पे भी राहु की दृष्टि है, तो दोनों ही तरफ से ये है कि अगर जिस साथ भी राहु को गुरु का साथ भी मिल रहा है और थोड़ा सा शक की जो चीज़ें हैं वो भी बढ़ रही हैं, तो आप जिस तरह से बैलेंस करेंगे वैसा ही रिजल्ट आएगा। इसके बाद आ जाते हैं हम आपके केतु की बात। केतु अष्टम भाव में अकल्ट astrology, ज्योतिष, इस सब में आपकी रुचि दिला सकते हैं। पैतृक संपत्ति से आपको निराशा, मतलब अगर आप सोच रहे थे, अगर आपकी केतु की दशा चल रही है कि आपको पैतृक संपत्ति मिल जाएगी या इस तरह का, तो इस साल शायद वेट करना पड़े। और सास ससुर के साथ थोड़ा सा मैरिज लाइफ में थोड़ी सी बातें बिगड़ सकती हैं अगर जन्म कुंडली में ऐसी स्थिति है तो। गुरु शनि बुध ये तीनों दसम भाव में बैठकर बताते हैं कि ये जो महीना है कार्य के लिए महत्वपूर्ण है। ये जो महीना है वो प्रोफेशन के लिए, बिजनेस के लिए, पद प्रतिष्ठा के लिए, समाज में आपकी स्थिति के लिए महत्वपूर्ण है। आपका नाम हो सकता है, आपको अगर कार्य की तलाश में है तो कार्य मिल सकता है, आपके पद प्रतिष्ठा में वृद्धि मिल सकती है, कोई ऐसा काम हो सकता है जिससे कि लोग आपको जाने। अब हो सकता है क्यों? क्योंकि ये सिर्फ गोचर कुंडली है, जन्म कुंडली तो नहीं है। किस ग्रह की दशा महादशा है, वो कैसा आपकी जन्म कुंडली में है, वो डिसाइड करेगा। पर गोचर जरूर कहते हैं कि कार्य के क्षेत्र में, पद प्रतिष्ठा के क्षेत्र में कोई बड़ा परिवर्तन आ सकता है, क्योंकि गुरु शनि मिलकर यहाँ पर धर्म कर्म अधिपति योग बना रहे हैं। नवम का स्वामी और दसम का स्वामी साथ साथ दोनों मिलकर राजयोग बना रहे हैं। केंद्र और त्रिकोण का स्वामी, केंद्र का स्वामी देखिए यहाँ पर शनि हो गए और त्रिकोण के स्वामी आपके गुरु हो गए, वो दोनों साथ साथ हैं, तो ये राजयोग हो गया। बुध जो यहाँ पर रहेंगे वो वास्तव में तृतीय के स्वामी हैं और छठे के स्वामी हैं, पर दशम में बुध का गोचर अच्छा माना गया है। वो कोई राजयोग वगैरह नहीं बना रहे हैं, पर वो इतना जरूर दिखाते हैं कि कंपटीशन रहेगा, मेहनत रहेगी काम में। वो जो राजयोग या धर्म कर्म अधिपति योग बना हुआ है वो ऐसे ही नहीं मिलेगा, जो प्रयास करेगा उसी को मिलेगा। यहां से अगर गुरु की दृष्टियों की बात करें तो गुरु की पंचम दृष्टि द्वितीय भाव पर, सप्तम चतुर्थ भाव पर और जो नवम दृष्टि है वो छठे भाव पर है। द्वितीय भाव पर जो दृष्टि पड़ रही है धन को बढ़ाएगी, आपको रियल एस्टेट, घर, जमीन, जायदाद आदि से लाभ हो सकता है। आप घर, गाड़ी, खेत, भूमि, वाहन खरीदने का योग भी यहाँ पे बना हुआ है, जबरदस्त योग बना हुआ है। इसके साथ साथ चूंकि गुरु और शनि की संयुक्त दृष्टि चतुर्थ भाव पर है तो पद, पोस्ट, पोजीशन, प्रतिष्ठा के अलावा घर, जमीन, फ्लैट, खेत आदि खरीदने की संभावना यहाँ पे बनती है।
और माता के जीवन में कि अगर माता वर्किंग वोमेन है, काम करती हैं, तो उनके जीवन में कोई बड़ा परिवर्तन आ सकता है, उनका प्रमोशन या उनका ट्रांसफर आदि भी हो सकता है। गुरु की यहाँ पर जो दृष्टि आती है छठे भाव पर, सेहत का थोड़ा सा ख्याल रखें। आप कुछ पुण्य का काम करेंगे, घर में कोई ऐसी जैसे कथा हुई या कोई धार्मिक चीज़ में आप कोई हेल्प कर सकते हैं, किसी की दान कर सकते हैं, मंदिर आदि में कोई पुण्य का काम आप कर सकते हैं। लड़ाई झगड़े में ना पड़े, शत्रुओं को आप परास्त करने में सक्षम होंगे, पर ज्ञान के साथ, डिप्लोमेसी के साथ, ना कि लड़ाई झगड़े से। इस चीज़ की यहाँ पर आपको सलाह दी जाती है। शनि की दृष्टि की बात करें तो शनि आपको बाहर ले जाना चाहते हैं, विदेश ले जाना चाहते हैं, कार्य के क्षेत्र में कहीं आपका बाहर जाना हो सकता है, क्योंकि दसवें की दृष्टि ट्वेल्थ भाव पर पड़ रही है, बड़े बाहर बड़ी यात्राओं के, ओवरसीज जो यात्राओं के भाव पर पड़ रही है। ये भाव बड़ी बड़ी यात्राएं, ओवरसीज यात्राओं का तो है ही, यही भाव मोक्ष का भी है, समाधि का भी है, मेडिटेशन का भी है, अकेलेपन का भी है, सैया सुख का भी है, भूत प्रेत आदि का भी है, दूसरी डायमेंशन का भी है, खर्चे का भी है, आपके नानी माँ का भी है, आपके पिता की माता मतलब दादी माँ का भी है, दादी माँ का और नाना जी का भी है। इस तरह से आप कह सकते हैं। तो इन सब चीज़ों पे शनि की दृष्टि आ रही है, तो दादी माँ की सेहत का थोड़ा सा ख्याल रखें यहाँ पर। और बाहर विदेश आदि जाने का कार्य के क्षेत्र में जरूर चांस बनता है, और मेडिटेशन, योगा, इन सब की तरफ आपका इंटरेस्ट हो सकता है। यहाँ से शनि की जो दृष्टि है, गुरु और शनि की संयुक्त दृष्टि की हम बात कर चुके हैं। दसवीं दृष्टि शनि की जो है वो आपके सप्तम भाव पर है। और सप्तम भाव किसका है? मैरिज का है, मैरिज क्वालिटी का है, शादी का है, शादी का जीवन कैसा हो उसका है, आपके स्पाउस के व्यक्तित्व का है, उसके चरित्र का है, उसकी ओवरऑल अपीयरेंस का है, बिजनेस का है और यात्राओं का भी है। उस पर शनि की दृष्टि है। तो स्पाउस का नेचर थोड़ा सा आ, वो स्लो हो सकता है, कोल्ड हो सकता है, थोड़ा सा दूरी आ सकती है, ज़्यादा प्रैक्टिकल हो सकता है, बहुत ज़्यादा इमोशनल ना हो, ऐसा हो सकता है। ऐसे में आपको उसका ध्यान रखना है, आपको उसका ख्याल रखना है। रिश्ते तो होते ही इसलिए कि आप उनका ख्याल रखें और वो आपका ख्याल रखें। अगर वो नहीं भी रखते फिर भी आप उनका ख्याल रखें। आप अपना कर्म अवश्य करें, उनका जो कर्म है वो वो भी समझ जाएंगे तो वो भी करेंगे या करेंगी। इसके बाद हमने गुरु शनि की दृष्टियों की भी बात की, बुध की बात हम कर चुके हैं। अब हम एकादश भाव पर आते हैं, जहां पर बुध पहुंच जाएंगे आपके ग्यारह तारीख को, जहां पर शुक्र रहेंगे सत्रह तारीख तक और सूर्य रहेंगे चौदह तारीख तक। तो बुध जो यहाँ पर रहेंगे ग्यारह तारीख के बाद तृतीय भाव का स्वामी एकादश में, छठे भाव का स्वामी एकादश में, यात्राओं से लाभ हो सकता है, शत्रुओं से भी लाभ हो सकता है। अगर आप डॉक्टर हैं, अकाउंट्स में हैं, आपका काम डॉक्यूमेंट से जुड़ा हुआ है, कम्युनिकेशन से जुड़ा हुआ है, कुछ इस तरह का काम है कि लोगों से आपको मिलना होता है, बाहर निकलना होता है। अगर आप किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन में कुछ इंटरनेशनल इस तरह का काम है आपका, तो आप आपको सफलता काफ़ी मिलेगी, आपको सक्सेस काफ़ी मिल सकती है। थोड़ा सा ध्यान जरूर रखना है बड़े भाई के साथ, बड़ी बहन के साथ रिश्तों में यहाँ पे थोड़ा सा टकराव की स्थिति आ सकती है, जरूरी नहीं आएगी, आएगी ये डिसाइड करेगी आपकी जन्म कुंडली, ये सिर्फ आपका गोचर कुंडली है। इसके साथ साथ शुक्र की जो स्थिति है वो धन भाव का स्वामी एकादश में रहेगा, सप्तम भाव का स्वामी एकादश में रहेगा, मतलब कि फैमिली से लाभ हो सकता है, बड़े भाइयों से लाभ भी हो सकता है अगर शुक्र की दशा महादशा है तो। बुध की है तो थोड़ा डिस्टेंसिंग आ सकती है। पत्नी से, स्पाउस से, पार्टनर से, औरतों से, लेडीज से, फीमेल से, आपके जो पार्टनर्स हैं उनसे आपको फायदा होने का चांसेस बनता है, खास करके सत्रह तारीख तक बहुत ज़्यादा। उसके बाद बाहर जाने का चांस बनता है, कहीं घूमने जाने का चांस बनता है, कहीं हॉलीडे पे जाने का चांस बनता है। अगर आपकी शुक्र की दशा है तो काफ़ी ऐश आराम पे, सुख भोग पे आप लोग समय बिता सकते हैं, अच्छा समय बिता सकते हैं। बस उसमें थोड़ा सा संयम रखिएगा, थोड़ा सा बैलेंस रखिएगा, अदरवाइज तो ज़िंदगी जीने के लिए ही मिली है। वो कहते हैं ना कि ज़िंदगी जिंदा दिली का काम है और मुर्दा दिल क्या खाक जीते हैं, कुछ इस तरह से। कहने का मतलब है कि आप एंजॉय करेंगे लाइफ जिस लिए मिली है, उसका जो मेन पर्पज है उनमें से एक आनंद भी है, आनंद रूपी आ, वो है ना, शिवोहम शिवोहम चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम। तो आनंद जो है, खुश रहना, दूसरों को खुश रखना, अपने परिवार को खुश रखना, दूसरों के खुश और सुख की चिंता रखना, ये भी ईश्वरीय गुण है, ये एक अच्छा गुण है। बस थोड़ा सा उसमें बैलेंस रखना है कि उसकी वजह से आपको या किसी को कोई असुविधा ना हो। अदरवाइज शुक्र का ट्वेल्थ हाउस में जो गोचर है वो अच्छा कहा गया है। जो लोग सिंगल हैं उनको किसी से मुलाकात होने का चांसेस बनता है, खास करके अगर कहीं बाहर जा रहे हैं और किसी बाहर के व्यक्ति से, और कहीं यात्रा की समय किसी मंदिर के आसपास आपकी मुलाकात, मंदिर हुआ, चर्च हुआ, हॉस्पिटल हुआ, ऐसी जो जगह होती है जो ट्वेल्थ हाउस दिखाता है, मोनेस्ट्री वगैरह जो हुई, वहां पर आपकी मुलाकात आपके होने वाले पति पत्नी आदि से हो सकती है। काम की जगह पर भी हो सकती है, ऑफिस में भी हो सकती है, क्योंकि शुक्र से सप्तम स्थान भी दिखाता है कि आपकी कहाँ आपके पति पत्नी से मुलाकात होगी। इसके साथ साथ ये जो बारहवां भाव है ये जीवन की अंतिम यात्रा को भी दिखाता है। अंतिम यात्रा थोड़ा गलत हुआ, जीवन का जो अंत है वो तो चतुर्थ और अष्टम दिखाते हैं, ये दिखाता है आपका अगला जीवन कैसा होगा, कहाँ पर होगा।
तो शुक्र का यहाँ पर आना अच्छा माना गया है। अब ये थोड़ा सा अलग टॉपिक है, पर एक हल्का सा हिंट दे देते हैं। जब कोई व्यक्ति मरता है उस समय कभी एक चार्ट बनाया जाता है, उसमें अगर सप्तम भाव में मंगल है, यहाँ पर शनि है, तो बोलते हैं कि नरक या नीचे लोगों को जाता है व्यक्ति। अगर शुक्र है, यहाँ पर गुरु है, तो व्यक्ति उच्च लोगों को जाता, उच्च लोगों को जाता है, स्वर्ग आदि को जाता है। अगर यहाँ पर केतु है और शुभ दृष्टियां हैं तो फिर वो ईश्वर में विलीन हो जाता है, मोक्ष को प्राप्त हो जाता है। तो ये थोड़ा सा हुआ, आप जिन लोगों को इंटरेस्ट है ज्योतिष में उनको ऐसा पसंद आएगा सुनना। ये हमारे ऋषियों ने बताई हुई कुछ टेक्निक्स हैं जिसका हम यूज कर सकते हैं। इसके बाद सूर्य की अगर हम बात करें तो देखिए सूर्य जो है चौदह तारीख तक एकादश भाव में रहेंगे, बहुत अच्छी बात है। सूर्य जब एकादश में होते हैं तो पद प्रतिष्ठा प्रमोशन को बढ़ाते हैं। अगर किसी की सूर्य की दशा महादशा है तो जॉब में वृद्धि भी हो सकती है, मतलब इनकम बढ़ सकती है, प्रमोशन हो सकता है और दूर की यात्रा भी हो सकती है, स्टॉक मार्केट आदि में लाभ हो सकता है, क्योंकि पंचमेश का स्टॉक से मतलब है और शुक्र का भी स्टॉक से मतलब है, और शुक्र और पंचमेश दोनों ही अच्छी स्थिति में है तो उसमें लाभ हो सकता है अगर आपने स्टॉक में लगाया हुआ पैसा वैसा। तो मेष राशि वालों के लिए इस तरह की स्थितियां बन रही हैं। अगर जन्मपत्री में भी सूर्य की स्थिति अच्छी है और शुक्र की स्थिति अच्छी है तो अवश्य लाभ होगा। इसके साथ साथ सूर्य जो है वो आपके चौदह तारीख को मीन संक्रांति है, यहां पर पहुंच जाएंगे, बारहवें भाव में पहुंच जाएंगे। तो बारहवें भाव में सूर्य जब जाएंगे तो थोड़ा सा आंखों का ख्याल रखें, खासकर कि जो पुरुष हैं वो बाईं आंख का और महिलाएं जो हैं दाईं आंख का ख्याल रखें, क्योंकि ये पुरुषों के लिए बाईं आंख और महिलाओं के लिए दाईं आंख को दिखाता है बारहवां भाव। और अपने पिताजी का ध्यान रखें, अपने गुरु समान लोगों का ध्यान रखें, अपने से बड़ों का ख्याल रखें, उनसे थोड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है या फिर वो किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जा सकते हैं। अपने स्वास्थ्य का भी थोड़ा सा ध्यान रखें। सूर्य का बारहवें भाव में गोचर कई बार स्वास्थ्य की थोड़ी सी टेंशन दे सकता है। जल भाव में है, जल की राशि में है तो कफ प्रधान, मतलब कि जैसे जुकाम बुखार, जुकाम खास करके जुकाम हो जाना, किसी को लंग्स की प्रॉब्लम है, अस्थमा है पहले से, तो वो थोड़ा सा ध्यान रखें। कफ प्रधान जो योग रोग है वो बढ़ सकते हैं। तो मेरे ख्याल से हमने सभी ग्रहों को देख लिया। अब थोड़ी सी रेमेडी की बात कर लें, हालांकि हम बीच में कर चुके हैं। देखिए, अगर आपकी राहु की दशा चल रही है, क्योंकि राहु का गोचर बहुत ज़्यादा फेवरेबल नहीं है, तो माता दुर्गा की पूजा is the best remedy. Durga Saptashati का पाठ या फिर नवार्ण मंत्र ओम ऐम ह्रीम क्लीम चामुंडा विच्चय, वो वाला जो है ओम दुम दुर्गाय नमः या फिर दुर्गा सप्तशती, ये आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ चाहे तो बुधवार को, चाहे क्या करना ही चाहिए, आ, कुछ गरीब लोगों की, लंगड़े लोगों की, जिनकी आंखें नहीं है उनकी, जिनको कुष्ठ रोग है उनकी सहायता करें प्रेम पूर्वक, करुणा पूर्वक, मन वचन कर्म से, मतलब कि उसी समय नहीं, आपके मन में उनके प्रति दया होनी चाहिए, करुणा होनी चाहिए, तब आपकी रेमेडी काम करेगी। इसके साथ साथ जौ का दान बताया गया है, पानी में भी जौ बहा सकते हैं।
और ये तो हो गया राहु की अगर आपकी दशा है। केतु की दशा है तो डिपेंडिंग अपॉन आपका केतु किस भाव में है, आप वो मेरा वीडियो देख सकते हैं जो केतु के बारह भावों के ऊपर है और केतु की जो रेमेडी है वो कर सकते हैं। कुछ रेमेडी जो हमेशा काम करती हैं केतु की वो है भगवान श्री गणेश की पूजा और उनको दूर्वा दूर्वा चढ़ाना बुधवार वाले दिन, और गरीब लोगों की जो है वो दान दक्षिणा करना, उनका ख्याल रखना, मंदिर में घंटी आदि बांधना, ये सब खट्टे का दान करना, ये कुछ रेमेडी जो हमेशा होती हैं वो है। बाकी आपको अपने किस भाव में केतु है उसके आधार पर रेमेडी देखनी हो तो एक वीडियो है जिसमें मैंने केतु के बारे में भावों में जो रेमेडी है उसके बारे में बात की गई है, तो आप उसकी तरफ जा सकते हैं। गुरु आपकी स्थिति में कुंडली में अच्छे ही चल रहे हैं फिलहाल, तो कुछ ऐसी खास रेमेडी की जरूरत नहीं है, पर फिर भी बृहस्पतिवार वाले दिन अगर किसी की गुरु की दशा है तो थोड़ी सी हल्दी अगर आप उसमें पानी में डालते हैं, केसर का तिलक लगाते हैं माथे पर, जीवा पर और नाभि में, ये कुछ one of the best remedy हैं गुरु के लिए। अपने गुरुओं का आदर करते हैं, आसपास कोई मंदिर है तो उसमें प्रेम पूर्वक करुणा पूर्वक घूमने जाते हैं, बैठ जाते हैं। और कोई भी मंदिर है, धर्म के प्रति आपके अंदर आस्था है तो गुरु तो मजबूत होने ही होने, आपको धीरे धीरे अच्छा फल देंगे ही देंगे। शनि आपके दसम भाव में चल रहे हैं तो भगवान श्री कृष्ण की पूजा, काली माता की पूजा और हनुमान जी की पूजा जो भी आपके करीब हो वो कर सकते हैं। इसके साथ साथ धर्म का पालन करें, झूठ ना बोलें, किसी के साथ धोखा बिल्कुल ना करें, सच्चाई पे चलें, अपने से कमजोर का साथ दें, अपने से बड़ों का आदर करें। शनि हो नहीं सकता कि आपको बुरा फल दें। जो पुराने जन्मों के कारण कोई अगर कुछ बुरा फल दे भी रहे हैं तो धीरे धीरे वो पॉजिटिव जरूर हो जाएंगे। शर्त है कि आप विश्वास ना छोड़ें, आप इन चीज़ों पे, अच्छे कार्य पे लगातार लगे रहें। बुध नॉर्मली अच्छे ही चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा बुध इतना मैलेफिक इफेक्ट नॉर्मली नहीं देते हैं, पर फिर भी बुध के लिए भगवान श्री गणेश और श्री नारायण की पूजा बेस्ट है, विष्णु सहस्त्रनाम। शुक्र के लिए माता लक्ष्मी की पूजा और सूर्य के लिए भगवान श्री राम और या फिर शिव जी की पूजा। सूर्य नमस्कार करना तो हम सभी को चाहिए ही चाहिए। इसके बाद हम थोड़ा सा त्योहारों की बात करेंगे जल्दी से, कौन-कौन से त्यौहार हैं। कुछ त्यौहार तो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं जैसे कि होली और महाशिवरात्रि। इसके साथ साथ कुछ व्रत आदि हैं, उनकी भी हम बात करेंगे। चलिए अब बात करते हैं त्योहारों के बारे में। तो सबसे पहले तो आपको महाशिवरात्रि की बहुत बहुत बधाई हो। 11 मार्च को महाशिवरात्रि है। जय जय शिव शंकर, ओम नमः शिवाय। तो व्रत रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण त्यौहार है। फागुन की चतुर्दशी को माता पार्वती ने प्रभु को कड़ी तपस्या के बाद प्राप्त किया था। और भी और भी कहानी है इसके बारे में, तो आप उनके बारे में पढ़ सकते हैं। पर सबसे महत्वपूर्ण है कि दिन खास है और इन खास दिनों पर मंत्र आदि अगर आप सिद्ध करना चाहते हैं, सच्चे मन से सच्चे दिल से अगर प्रार्थना करते हैं तो इनका वास्तव में एक विशेष महत्व होता है। समय बहुत बलवान है, व्यक्ति वही होता है, समय बदलता है तो वही राजा वही रंक। तो इसी तरह से ये शुभ दिन होते हैं। इस तरह से कुछ ग्रहों की स्थिति होती है कि इन दिनों आ, की गई पूजाओं का विशेष महत्व होता है। अगर महात्मा बुद्ध की भी बात करेंगे तो उनकी उसमें भी ये जिक्र मिलता है कि जब आखिरी बार वो बैठे थे तो सूर्य की तरफ प्रार्थना करके, सूर्य की तरफ, सूर्य की दिशा में करके उन्होंने अपना वो बनाया था और इस मन की स्थिति के साथ बैठे थे पूजा में कि अगर प्राप्त नहीं होता आत्मज्ञान तो वो उठेंगे नहीं, और उन्हें हुआ। तो दोनों ही चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, आपका कर्म, आपकी दृढ़ इच्छा और ज्योतिष का ज्ञान। तो व्रत रखिएगा सच्चे मन से, प्रभु की अगर आप प्रार्थना करेंगे और धर्मपूर्वक आपकी कोई भी इच्छा होगी तो उसको अवश्य पूर्ण करते हैं महादेव। 28 तारीख की आपकी होली का दहन है, छोटी होली है। 29 तारीख की बाल बड़ी होली है, दुल्हंडी अब जो भी कहें वो है, तो आपको उसकी बहुत बहुत मुबारक हो। छोटी होली का संबंध हिरण्यकश्यप वाली कहानी से है, आप जानते ही हैं। सारी ही त्योहार हमारे अच्छाई पर, अच्छाई की बुराई पर विजय, सत्य की असत्य पर विजय और धर्म की विजय को दिखाते हैं। तो धर्म पालन एकमात्र सबसे अच्छी रेमेडी भी है, ये इस बात को भी दिखाता है। 28 तारीख की पूर्णिमा है। पूर्णिमा का व्रत धन आदि से जोड़ा गया है। जिनके चंद्रमा थोड़े अशुभ होते हैं उनके लिए पूर्णिमा का व्रत अच्छा माना गया। विषयोग आदि जो होते हैं उनको पूर्णिमा का व्रत रखना चाहिए। 9 तारीख की विजया एकादशी है जो भगवान श्री राम से संबंधित है। ये इसका संबंध उस कहानी से है जब समुद्र को पार करने से पहले जो शिव जी ने पूजा आदि की थी उससे संबंध है इसका। और उसके बाद उन्होंने रावण पर विजय प्राप्त की थी। तो विजया एकादशी है, जिंदगी में विजय दिलाती है किसी लक्ष्य में। इसके बाद अम्बालिका एकादशी है जो पद्म पुराण में जिसके बारे में बताया गया है, तो उसको आप भगवान विष्णु के जो भक्त हैं उनके लिए एकादशी की जो तिथि है वो बहुत महत्वपूर्ण होती है। बहुत सारे आपके पापों को कम करने में, नष्ट करने में, जलाने में सच्चे मन से किए गए व्रत का रोल होता है। सच्चे मन, कर्म, मनसा वाचा कर्मणा से जब आप व्रत करते हैं तो आप बहुत सारे कर्मों को जलाते ही नहीं, आप आगे के लिए भी एक लंबी दूरी तक एक अच्छे जीवन के लिए तैयार होते हैं। इसके साथ साथ 10 और 21 तारीख का प्रदोष व्रत है जो भगवान शिव से रिलेटेड है। भगवान शिव ईश्वर का दूसरा नाम है, चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम।
और शिव जी हुए, विष्णु जी हुए, गणेश हुए, माता हुई, वास्तव में एक ही हैं, जैसे हथेली की पांच उंगलियां होती हैं। डिफरेंट डिफरेंट संतों ने अपनी आध्यात्मिक साधना में जो उनको रूप थोड़ा सा समझ में आया उसके अकॉर्डिंग उसको एक दिया, एक तस्वीर देने की कोशिश की जिसमें हर चीज़ का एक महत्व है। वास्तव में ईश्वर एक ही है। इसके बाद शिवरात्रि है ग्यारह तारीख की, महाशिवरात्रि वो तो है ही, जो धूमधाम से मनता है, मनाइएगा, उसकी बहुत बहुत बधाई हो। इकतीस तारीख की आपकी संकष्टी है। तेरह तारीख की अमावस्या है। संकष्टी जो है चतुर्थी को होता है, गणेश जी से संबंध है और गणेश जी हर विघ्न को हरने की क्षमता रखते हैं, प्रथम पूज्य देवता हैं। तेरह तारीख की अमावस्या है। जिन लोगों का पितृश्राप है कुंडली में, राहु शनि की दशा महादशा अच्छी नहीं जा रही है, तो उनके लिए अमावस्या का विशेष है। मंत्र मंत्र सिद्धि के लिए भी अमावस्या का विशेष महत्व है। चौदह तारीख की मीन संक्रांति है। संक्रांति आध्यात्म के लिए एक विशेष तारीख होती है। संक्रांति वाले दिन किसी का जन्म हुआ है तो उनको संक्रांति का व्रत अवश्य रखना चाहिए, क्योंकि उस दिन जन्म होने से कुछ जिन भावों में आ, कुछ थोड़ा सा दिक्कत रहती है, जैसे अमावस्या को जन्म हो उसको अमावस्या का व्रत रखना चाहिए, इस तरह से। और संक्रांति वाले दिन किसी, अगर आपकी कुंडली में कोई श्राप आदि है तो उससे संबंधित मंत्र का जाप भी शुरू कराया जाता है, उसका एक विशेष महत्व बताया गया है। तो ये थे इस महीने के त्यौहार। मुझे आशा है कि आपको ये राशिफल मासिक फल अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, घंटी वाला जो बटन है उसको दबाना मत भूलिएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दिया है फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, ट्विटर का, तो प्लीज़ लाइक, प्लीज़ फॉलो। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।